अलो दोस्तों, वेलकम टू सिथी पंजाब, तोड़े वी आ गोन तोड़े गन्त अफिर्स रेलेवेंट फॉट पंजाब E-C-S and from the date of 22nd April to 24th April सारे जड़े भी पंजाब PCS चे ओन वाले एक्सपेक्टेट टॉपिक्स है उनना विच्चो अपा जड़े करेंट अफेर्स है उडिसकस करांगे अगे बदन तो पहला प्लीज लाइक शेर अन सब्सक्राइब दे चैनल और लेट्स फर्स सी दे कंटेंट्स दाट विया गूं सब्सक्राइब दल खाल सा अन इंस्टिटूट जड़ा की पंजाब हिस्ट्री दा इंपॉर्टेंट पाता ओधे वारे जानना जरूरी है तो अल्दो ए मैं बहुत डिटेल विच अल्रडी डिसकस कर चुकी है तो अडेनाल डिसेंबर दीसक्शन चे पर बहुत सारे सब्सक्राइब ओडिएफ प्लस ता एहे ओडिएफ प्लस क्या है एदा सिग्निफिकेंस क्या है इनू सब आप देख लवांगे थर्ड टॉपिक है एक रिसर्च आई है रिपोर्ट आई है जीदे अकॉर्डिंग कैनेडा नू इमिग्रेंट्स ती रिक्वार्मेंट सब्सक्राइब देख लवांगे थे अपने फॉर्न मिनिस्टर एस्जे शंकर साब यह वाज आउट विजितिं दी लेटिन अमेरिकन कंटरीज चार कंटरीज आपा पिछिली क्लास विच और नादे मैप्स ते वी सौ दो लोकेशन आप दोस कंटरीज नाउ उनना कंटरीज विच ही कुछ माइक्रो प्रोजेक्ट्स एस्जे शंकर साब ने प्रपोस किते है थोड़ा जा आपने आयार दे रिलेटेड है रेलेवेंट हो सक्दा है इसलिए नू देख लवांगे निउस चा क्या है थेन फिफ्थ टॉपिक इज्रो पीसल्वी प्लेस तो सिंगपोरिय इसलिए ने संगेग्रों ने साल देख लुपिक इन अचेवमेंट इजरो प्रफ्क इसलिए आपने प्रप्रवा ने की में इंडिया दी ग्लोबल इमेशन ग्लोबल पावर नू प्रजेक्ट कर दा है थोड़ा जाए दिवारे दिसकस कर लाँगे यू कन उस ईज ए for all MCQ based questions right then India forms a trilateral with Iran and Armenia again important from IR perspective we will see what it is all about then eighth topic Congress on faulty VVPAT machines political news although not important for us only thing that is important here is VVPAT VVPAT क्या हुंदा है प्लिट के परस्पेक्टिव तो कर लाँंगे prelims means which you come as right then finally UN the weather agency the report on the warming earth up a sub no pata ki global warming has been who you know the temperatures of the earth have been growing ते दे करके पूरी दुनिया थे क्या impact आंगे ओ आप इते discuss करांगे right and finally Ujwala Yojana बहुत important government the scheme oh they impact so the significance क्या है इन्हों discuss कर लाँंगे आपा essays चे यूज कर सकते है question भी आ सकता है directly यह ते right let's start with the first topic Dal Khalsa as I told you Punjab exclusive the video चापा discuss करांगे so 29th April नु जडी मैं video हुन launch करांगी please watch that Dal Khalsa the all the details will be discussed there right next topic is eight one zero eight villages in संगरू district get ODF plus status ठीक है जी हुन देखो ODF plus क्या है ODF दी full form open defecation free राइट ए जर्नी स्टार्ट कतो होई अपनी ए जर्नी अपनी स्टार्ट होई let's see the background first fair news देखांगे स्वच भारत mission तो यह अपनी जर्नी इंडिया दी तुसी कह सकते हो स्टार्ट होई when the Indian leadership they envisioned की आपा इंडिया नू साफ सुतरा स्वच बनाया जाए राइट इंडिया विच देखो काफी illiteracy रही है एसे करके इंडिया विच open defecation खुले विच शौज करन्दी जड़ी टेंडेंसिया वी काफी जादा रही है ठीक है तो यह जड़ी हुंदिया काफी unhealthy practice हुंदी है flies जड़िया है जड़े किटानू ने उहो सारी बिमारिया ए फीकल वेस्ट तो pick up करके दूसरे लोका तक पहुंचा दियाने ता एसे विजन नाल open defecation free करन लई पारत नू स्वच भारत मिशन दा जड़ा मिशन है गवर्मेंट द्वारा चलाया गया सी नाव जड़ इंडिया open defecation free नू काफी हद तक खतम करन च कामयाब रहा सी ता अगला step launch कार दिता गया सी that was ODF plus मतलब इक अगर जगा ODF free हो गई है उपन defecation free हो गई है तो उनू अग्गे काम करना चाहिदा है इसे लिए प्लस था symbol introduced किता गया that is कि सिरफ लोका दे करा विच टॉयलेट नहीं हुन community toilet भी होने चाहिए पब्लिक टॉयलेट भी होने चाहिए कि लोग you know open which urination defecation विगेरा ना करन community level थे भी सफाई होनी चाहिए थी है एसे तरह ही तो अगला step लिता गया जदो लोका दे करे विच टॉयलेट सा गया लोका दे कम्यूनिटी विच विच टॉयलेट सा गया then next step चुक्या गया that was ODF plus plus status ODF plus plus था क्या मतलब है कि open defecation लोका दे करे अपा टॉयलेट सा प्रोवाइड कारतियां but what about the waste that is being generated fecal waste that is being generated वो सिद्धा ही waterbodies चे नहीं जाना चाहिए था mostly तुसी तेखो इंडिया विच सीवेज मैनेजमेंट दी प्रोविजिन नहीं है mostly waste सिद्धा waterbodies विच जामता है आप बहुत कहानियां पडियां भी है बहुत सारी एक्जम्पल्स भी पडियां है अगर तो अनुयाद है कोई ता कमेंट सेक्शन विच लिखो राइट सो नौ सीवेज मैनेजमेंट भी इंपर्टन था इसलिए ODF++ दा प्रोटकोल जड़ा है लांच किता गया आप यू रीड देटेल्स है बेसिक इस थिस थिक है तो सवच भारत मेशन जड़ा है इंडिया दा बहुत ही फ्लाक्षिप प्रोग्रम बहुत ही इंपर्टन रहा है इन वर्ल्ड दे लाज़ेस्ट बहेवरियल चेंज कैम्पेंड तुसी कह सकते हो खिताब वी दिता जा सक तो अनू ओधना दिया आधता उन्ना दा रैंसेन बदलना पैना है उन एस थे भी देखो इंडिया विच सोसाइटल लेवल ते है इशू सी विलेजिस्ट जो तुसी जाओंगे ओपन डेफिकेशन नू जादा प्रेफरेंस जादा हेल्दी मन्या जान्दा है ओल्दो साइं बेन आपा स्टार्ट किता सी ये वर्ल्ड दा लाज़ेस्ट भी एविरल चेंज कैंपेइन वियनू कह सकते हैं बहुत ही इंपोर्टेंट प्रोग्रम है और कॉंसेप्ट है राइट सो नाओ हुन लेटेस्ट डेवलप्मेंट क्या आई है पंजाब विच संगरू रहजा फ ठीक है जी आठ वन एक सो आठ विलेज़ेस्ट जेड़े इस्टिस्टिक दे डिकलेयर किते गई है अधे अंडर तुसी ये थे नाम लिखे है पढ़ सकते हूँ इनना सारा विलेज़ेस्ट विच लिक्वेड वेस्ट सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट दावी प्रबंध हुन करना स्टार्ट हो चुक्या है राइट कई जगावां ते कंप्लीड भी हो चुक्या है सो ये जड़े प्लेसे ने थे लोका देकर आविच टॉइलेट्स वी ने पब्लिक कम्यूनिटी टॉइलेट्स वी ने थे सीवेच मैनेजमेंट थे वी कम शुरू हो कया है अगर तो अनु किते वी सोशल इशूस थे कोई क्वेश्चन आन्दा है रलेटे तो देफिकेशन बहेवरल चेंज यू कन यूस दी केस्टडी आप इंटायर स्वच भारत मिशन अगर तो अनु कि यहां जामदा है कि यसी लाइक लेट से की गर्ल एजुकेशन नू पुश करना है विलेजिस कहजा विलेज है जिते की कुडियां दी एजुकेशन नू प्रेफरेंस नहीं दित्ती जान्दी दे आर मेरेड आफ अस सून आस दे टर्न 18 राइट सो तुसी कह सकते हो की कि I will as an officer launch a behavioral changer campaign on the lines of Swachh Bharat Mission उस चो क्या आफट किते जानगे लोगा नू एडुकेट किता जाएगा विमन दी एजुकेशन ली पहला फसिलिटेशन क्रियेट किते जाएगी उनना लही job opportunities क्रियेट किते जानगिया करे पेरंट्स नू awareness दित्ती जाएगी कि why it is important for girls to get educated rather than to get married as soon as they are you know of legal age ठीके इस तरीके नाल you can be anyway innovative that depends on you कि तुसी अब धी present knowledge नू कि में इस तरीके नाल present करके आदे हो कि the examiner is forced to give you maximum marks ठीके ता अब धी innovation तुसी introduce करनी है that is how you will gain most of the marks as compared to the other candidates right so just make the notes of these important topics keep revising them ता जदो answer लिखन लग देया है एई ideas खुद प्रॉपप हुंदे रहन दे आफ दे दिमाग विच believe me it is a process right हजे तु अनुशाय ना समझ आए but as you keep doing it you will see the results eventually also right it is always difficult to imagine forward which key hon wala hai future which kya hon wala hai we keep worrying ki we might fail or something like that but just to keep working on the guidelines that are being given you will definitely see the results in some time right so now next topic Canada needs 30,000 new immigrants in agriculture sector देखो Canada the Royal Bank of Canada ने a study research किती सी जिस विच पाया गया है कि Canada नो खुद नो immigrants दी लोड होएगी right so आप बहुत सोचते रहने है कि यह जे क्या कारण है कि बहुत सारे Indians जड़े है especially Punjab दे लोग जड़े है ओ Canada पाज रहने what is the reason that everyone wants to go to Canada that everyone wants to study there or live there देखो है दे मल्टिपल factors है those are presented on your screen right आज थोड़ा मेरे technical issue हो रहा है इसलिए my laptop is broken I will not be able to write right my screen is broken so I am trying to give you as much as I can so please bear with me so let's look at migration really, it is a lot of pain because it is so expensive and I don't know if it is a lot of money let that be so out migration is a lot of reasons for India to promote a lot of reasons there are three main factors main categories in which you can categorize the reasons of out migration of Indians ठीक है क्यों इनने इंडिया जड़े है Canada विच जा रहेने three main reasons है जिदे डर तुसे सब रीजन्स काटेगराइज कार सकते हूं सब तो पहला factor है push factor right push factor मतलब एह जी reasons जो migrants जो इंडिया विच जो बाहर पुश का रहेने and they are pushing them outwards ठीक है जिमें की इंडिया विच देखो opportunities ही नहीं है लोग क्या करनगे अगर job opportunities ही नहीं है बच्चे चांदे है कि better future हो better opportunities हो and तुसी देखो Canada हो opportunities provide का रहा है they require labor force businessman in their agriculture sector as this report is saying so obviously Indians will go out so lack of opportunities within India within Punjab is pushing the youth outside Punjab देखो agricultural थे बहुत dependent रहा है बत अजकल दा youth villages नहीं रहना जान्दा अगरी कल्चर विच नहीं काम करना जान्दा राधर they want to do better kind of jobs जी देना living standards भी हो अच्छी cities रहन भी मौका मिले right so that is why the opportunities that they are looking for they are not present in India that is why first factor is push that is the factor that is pushing them out then education देन्नी कोई facility नहीं पंजाब विस्पेशली तुसी देखो तुसी कोई significant educational institution नहीं देखोंगे तुन recently कुछ-कुछ institutions बान के आरे है बट फेर भी जा कोई बहुत वड़ा institution नहीं है जितों बारो भी लोग आन पड़न लई थी क्या अपा दूसरी states चा जानने है because their institutions are so good that we want to study there right but पंजाब चाहे जा तुसी कोई भी institution नहीं सोच सकते की बारो लोग आन की ओधी quality education नहीं जादा है राइट उस तो वाद इंडिया विच लोवेजिस भी है अगर कोई काम भी करता है then they are not getting paid in proportion to the work that they are doing obviously they are unsatisfied and they want to go abroad where they can earn more right इसे तरीके नहीं काफी जादा pull factors भी उन्दे है pull factors दा मतलब Canada भी चाहजी कुछ खासिता है जो लोग कानू, Indians दू, Punjabi youth दू, they are pulling towards them first such factor is job opportunities as the study by Royal Bank of Canada has said that there are 30,000 immigrant posts that are you know to be filled by the immigrants आन वाले ताम वचे होएगा की बहुत सारी Canadian farm operators they will retire बुडे हो जांगे right and they will need labor and leadership and that labor and leadership can only be provided by immigrants and that is why 30,000 permanent immigrants जिडियों कानड़ विछी वास जांगे they will be required to run their farm and the industry related to agriculture right so that is why that is the first pull factor second is living standards काफी अच्छे हूं देया बार्ले देशांचे तुसी देखो clean cities, neat cities, all the civil facilities are there civic facilities are there so obviously everyone wants तुसी देखो चंडिगचे ही तुसी अगर विजट किता है you will see lot of greenery, you will see lot of difference from all the other cities everyone wants to live in Chandigarh, why? because living conditions are better so similar ही वे विच, Canada has even better living standards better civic management so that is also a pull factor right, good examples good examples हा मतलब आपने बहुत सारे रिष्टेदार दोस्ता हैं जिनना नो आपा देख देएं कि Canada जाके हो काफी successful होए ने काफी rich हो गए ने so we feel that we can also do that if we go there थिक है तो उनना नो देख के we want to try even more to go out that act as a pull factor थिक है अगर उदर ही किसे नाल बुरा होया होए ता आपने मंच negativity create हो जाएगी and we will never want to go there but we see कि mostly जड़े लोग जामदे है they get settled well right ठीक है जी ते उत्थे जाके earnings भी काफी अच्छी हों दियाने that also acts as a pull factor facilitating factors बहुत ही important अगर ये factor ना होन तब पुछ ते pull factor भी कुछ नी कार सकते facilitating factor कि उनननो help कौन कर दा है educated factors ने जेड़े की immigrants नो बार जान विच help करते ने first such factor is की हुन देखो Canada विच बहुत सारे पंजाबी बसे गए ने तब अगर तुसी कदी Canada जान्दा सोच दे भी हो ना you will get at least one friend or family member or a distant relative that can help you get settled down in Canada ठीक है तब तो अड़े कोल उत्थे इक source है जीदे कोल तुसी जाके अब दा initial setup कर सकते हूं to build your life in Canada so the presence of your friends, relatives, family members abroad helps you to take that step to go to Canada नहीं ता तुसी आजी जगाते कित्थे जाऊंगे जित्थे तु अड़े कोई लेना देना नहीं है कोई जहन पचान्दा लोग नहीं है तुसी सोचोंगे कि होते जाके मैं करूंगा ही कि अगर मैं तो अनुकामा कि तुसी आइसलांड जाना है right, will you prefer to go there no, because there is no one that knows you there, you don't know about Iceland, their people and everything so those local linkages होना, connect होना, that is very important right, उस तो आद इमिग्रेशन अजंसी, साध्डे पंजाव विचे इमिग्रेशन एंजंसी प्रॉपप हो गया है, that they have made it very very easy for a person to move out, to migrate out, ठीक है, ये सारी facilitation provide कर दिया, सारी documentation, सारे issues तो resolve कर दिया, help कर दिया है, and then facilitate right, lot of information about Canada is there that is also helping us, ठीक है ठीक है, ये सारे factors लिखके रखो, answers चे यूज कर सब दियों, interview चे भी बहुत पुच्छा जान्दा है, मैं तो UPSC दे interview चे, same question पुच्छा गया सी, and it is highly possible कि Punjab ECS दे भी interview चे पुच्छा जावे, means चे पुच्छा जावे, essay भी आ सकता है, because this is a prominent problem को या social condition को पंजाब चो, that out migration is very very high, ता ये ता बहुत ही important topic है तो अड़ली, ये सारे reasons लिखके रखो, ते Canada दे Royal Bank दे ये case study लिखके रखो, that you can use while writing your points, to make your answer impressive, ठीक है जी, next topic कर दे हैं, just give me a minute to zoom in, next step topic है सादा, S.J. Shankar साब, foreign minister जड़े है, Caribbean nations दी विजटते है, as I told you, की Latin America दी चार countries या चार एरियास विचो जारे ने, one was Caribbean nations, right, ता हुनो थे, सादे foreign minister ने प्रपोस किता है की Caribbean countries नो सी grants दमांगे, we can give them grants worth 1 million dollar, अगर हो small and medium enterprises establish करना जांदे है, अगर हो businesses जड़े हो, promote होन, जवें की tourism related business, textile related business, whatever they are interested in, we will provide them grant basis projects, grant basis funding, जड़े है, जड़े है, जड़े है, जड़े है, जड़े है, जड़े है, पॉसिबिलिटी ता काफी काट है, but still, for safer side, right, next news item है, इजरो प्लेसे, इजरो's PSLV, जड़े है, जड़े है, सारा आपा detailed launch vehicles, जड़े है, जड़े है, I will link the video, I will check and link the video here, I do not remember the date right now, but PSLV, the launch vehicles, the detailed discussion, April, which मैं काट चुकी है, right, I am in March, which I have done, March, the compilation भी तु अनु मिल गई है, just go to SiddhiPanjab.com enroll with your Google Gmail ID, and then you can get the March compilation in your dashboard, सारी डिटेल launch vehicles दी तु अनु मिल जाएगी, काफी significant है, ठीके जी, उन इजरो ने बहुत हैजी achievements कितियां है, जड़ियां कि India लही लाबदायक रही है, ते बाकी बहुत सारे दुनिया दे, you know, nations लही वी helpful रही ते recently वी यही एक्जैंपल सामने आई है, इजरो दी जड़ी commercial आम है, commercial wing है, तुसी कह सकते हो, New Space India Limited जीदा नाम है, NSIL, नवी यहे agency तुसी कह सकते हो बनाई है, which acts as the commercial arm of इजरो, कि इजरो दे जिनने वी products है, उनना नू बेच दी है, आई लगा लो, कि इजरो लई business लेके आम दी है, ठीक है, ता इस आम ने Singapore दी दो satellites space which launch करवाई आने, ठीक है जी यह नदा agreement होना है India और Singapore दा, to get the satellites launch and finally successfully PSLV ने यहे launch किता है, PSLV दा है 57th mission सी, बहुत सारे missions passed which PSLV कर चुक क्या है for India as well as for outside world right, this demonstrates the prowess ची में आपका कहने है, P-R-O-W-E-S-S यह वर्ट दा मीनिंग भी देख्यो, it projects the prowess of India in the space sector, ठीक है जी कि में India space sector नू commercialize कार्या है, पैसा कमार्या है यही पता चालदा है, India दी global level ते image build-up हो रही है as a global power as a space power right, सिरफ Singapore दे नहीं आपा UA, Iran, UK, एह जी बहुत सारी कंट्रीज दी satellites अज तक launch कर पाए है, so all of that acts as a part of our space diplomacy as well as building India's global image as a global space power right, so you can use this also as an example next important article Earth Day Earth Day बहुत important you know, event है जड़ा 22nd April नू हर साल celebrate कर दे है, right सानू light switch off कर निया पेंदिया है 8 बजे तो बाद so that we can conserve some energy something like that, that is Earth Hour I mean, Earth Hour is related to not related to Earth Day as such but that is the same concept क्यान दा मतलब है क्यों थे भी आपा Earth दी protection environment दी protection दा कम कर दे है Earth Day भी आपा awareness generation दा कम कर दे है right, so 2023 दे Earth Day दा theme क्या है invest in our planet that is businesses are being asked to create solutions to create to invest in places that can create healthy alternate natives for the planet for the Earth ठीक है, एहजी जगामा ते पैसा लगाओ, जेड़ा की green living नू प्रमोट करे planet दी health नू इंप्रूफ करंच प्रमोट करे right next India forms trilateral with Iran, Armenia India forms trilateral with Iran and Armenia आप्रमोट आप्रमोट की जड़ा है नहीड प्रमोट का आप्रमोट का रहे हो for what, where will this trilateral be focusing, basically economic ties नू improve करना economic ties दा मतलब trade नू improve करना, investments नू बदाना, इनना countries which, transportation, connectivity facility नू facilitate करना, ठीक है as I always say, whenever there is connectivity, that is the only way to able to, you know, promote any other kind of connection, हुन देखो, अगर तुसी, you know दोस्ती maintain करना चानने हो, let's just say it is very important कि तुसी connected रो, through calls, through meetings through, you know, different ways था एसे तरीके ना लगर countries trade करना चान्दियाने invest करना चान्दियाने they want their people to move to each other's countries the connectivity, transportation is very important, था connectivity थे भी एस, trilateral जो focus होएगा, energy ते focus किता जाएगा, energy trade थे, Iran is the biggest energy provider that is also where it will be focused, people to people or contacts नो enhance करनते भी focus किता जाएगा ठीके, that is the trilateral it will be working on एते, normal question आसकता है, that what is this trilateral all about, so you can answer on these lines की, एहे targets नाल, एहे trilateral बनाया गया है, इस vision नाल राइग, so, make a short note on it, and it can be used then, VVPAT machine, ठीक है, VVPAT था क्या मतलब है, voter verifiable paper audit trial, ठीक है, देखो हूँ, नॉमली क्या हूंदा है, when you go, you cast your vote, अगर तुसी सारे अठारा प्लस हूँ, if you have ever cast a vote, you would know की तुसी जानने हूँ, you press a button, and the vote is recorded, तो अनू exactly वैसे पता नहीं चालदा की, vote किसनू गई है, कोई माल प्रोग्रामिंग था नहीं सी, की तुसी समझ लो, Congress था, candidate नू प्रेस किता, बट मशीन विच कोई माल फंक्शनिंग सी, and BJP the candidate जड़ा है, जित रहा है, that is how the allegations are levied, politics विचे ही सब चलता रहन दा है, ता एस ही इसू नू रिजॉल्व कर ले, VVPAT एक solution निकाल ल्या गया, VVPAT च क्या देर, the serial number of the candidate will be there, ते ओधा symbol दे होएगा, ये तिन चिज़ा याद रख नहीं है, prelims दे ये ते question बान सकदा है, ये तिन चिज़ा, ओहो, तुसी कह सकदे हो, slip दे presented हुन दिया है, right, तो तुसी आफधा, vote verify कार सकते हो, through this, by seeing this paper slip, ठीक है, उन ये वी याद रखना है, कि ये paper slip बाहर निकल के नहीं आंदी है, in solid form, तुसी ये नू फड़ के नाल लेके जा नहीं सकदे हो, right, ये paper slip चेड़ी है, ये generate हुन दी है, और नाल दी नाल, एक connected dust bin नाल, तुसी कह सकदे हो, या अलग box विचे है, बंध हो जन दी है, this box is locked, sealed, common man cannot access it, only vote counters वेगेरा, किसे purpose ले ये नू use कर सकते है, right, ये सो अनू 7 second light display हों दी है, then it is automatically cut and delivered to a sealed ballot compartment, right, so VVPAT वारे याद रखना है, questions आ सकते ने, right, ये second line of check दी तरह act कर दी है, कि साधी vote असी जी नू चाह रहे हैं, वो नू ही जावे, किसे नू वी ऐसे नहीं है, कि किसे होर कांडिडेट को it is going on, right, so election frauds नू प्रिवेंट करें, which एहे एक possible way out है, इसे लिए election commission जड़ी है, VVPAT machines नू इंटर्डूस करन दी कोशिश कर रही है, in the upcoming elections, right, नहीं रिपोर्ट आई है, state of global climate 2020, मतलब इसने global climate नू assess किता, in the year 2022, and it has come out with following findings, इस findings important है, एह चार point आप दे को लिख के रखो, what does it say, the report says, कि 2022 which, fifth warmest year है, पूरी दुनिया ने जो विटनेस किता है, तुसी कह सकते हूं, 2022 जेडा है, warmest था नहीं है, बट फिफ्थ warmest year है, right, droughts, floods, heat waves, जेडे है, उग continuously increase हो रहे है, in their unpredictability, in their intensity, right, according to the report, and report A.V. कह रही है, कि जेडी greenhouse gases, दी concentration है, that was at record high in 2021, mainly या तिन greenhouse gases है, जेडिया, oxide, methane, and nitrous oxide, इनना दी concentration 2021, which it was record highest, ठीके जी, and methane दी concentration was the highest in 2021, ठीके अज तक जिननी भी methane दी concentration record किती गई है, it was the highest in this year, right, so this is काफी concern वर्दिं, because as the climate is changing, as the uncertainty of these kind of disasters is increasing, it is also increasing the economic costs, ठीके जी, जिनना जादा दिसास्टर हो, उनना जादा पैसा खराब हो, डूबूगा, in the form of वर्किगार्स, in the form of property damaged, in the form of mortality, ठीके, different form economic losses जड़े है, cost जड़ियां है, billions of dollars, विच कंट्रीज नू पुगतनियां पैरियां है, लोका नू पुगतनियां पैरियां है, ता है रिपोर्ट केंदी है, we have to be very aware, we have to work towards climate resilience, towards better living, right, so, एसे लही, this is important, एसारी findings लिखके रखो, economic cost वाला point जड़ा कि एथे मैं लिख्या होया है, make a note of this also, this will be very helpful for you, right, now, next, एसे ही report ने, एक होर, you know, observation दिति है कि 2022 जड़ा सी, ओ बहुत ही nasty, deadly, costly, and hot ERC, you will check the meaning of nasty, it can be asked in your CSAT also, ठीके जी, the world over example सितिया है इस रिपोर्ट ने, कि तुसी किसे भी country जदेख लो, जगा तुसी वर्सनिंग क्लाइमेट सिटूएशन, डिसास्टर सिटूएशन देखोंगे, आफरिका च देखोंगे, आफरिका देखोंगे, 1.7 million people have been displaced in Somalia, because of the droughts that they are witnessing, आपा कहने है न, Somalian pirates, तुसी बहुत सुने होंगे, ठीक है, लुटेरे, समुंदरी लुटेरे, वो सुमंदरी लुटेरे क्यों बांदे है, one reason is Somalia दी जड़ी economic condition है, वो बहुत पूर है, and one of the reasons is, the natural calamities like droughts that they face, ठीक है, तो already एनने लोग Somalia तो displaced हो चुके है, Pakistan चहुन recently flood आया सी, तुसी maybe news follow कित्ती होवे, it had lot of lot of impact on the population of Pakistan, almost one third of the Pakistani population was underwater, एस फ्लूट दे दोरान, and 8 million तो जादा लोग जड़े displaced हो गाई सी, ए इंटरनाशनल एजम्पल्स लिखके रखो, this you can use in your essays, और एनी क्वेस्टिन आन च्लाइच, ठीक है, climate change जेड़ा है, global warming, disasters, ए बहुत इंपोर्टेंट को अपने टॉपिक्स ने, ऐसे लही, ए इंटरनाशनल एजम्पल्स भी लिखके रखो, चाईना दी हीट वेव दी कंडिशन देखो, longest and most extensive in any country, right, ते फ्लूट्स, ड्रॉट्स, हीट वेव सारे किते ही billions of dollars दा नुकसान का रिया है, इंडिया दी एग्जम्पल्स दा उसी विटनेस कार दे ही रहने, और रिपीटेडली जोशिमत इंसिदेंट आपा देख्या, एजे बहुत सारे इंसिदेंट्स आपा देख रहे हैं, that are directly और indirectly related to climate change, global warming, or worsening situations, right, इसारे एग्जम्पल्स यूज कार सकते हैं, finally, अपने कौल बच गया, उज्वला जोजना बहुत ही इंपोर्टेंट स्कीम है, गवर्मेंट दी, right, 2016, विच इनिशली लॉंच हुई सी, with the vision to improve the health of the women and children in households, ठीक है, traditionally क्या उंदर, if you have seen, आपता पंजाब लोग है, आपता विलेज कल्चर भी बहुत देख्या है, I hope कि तुसी भी कदी, आपता कोई भी दोस्त, या आप दे किसे इंसेस्टर्स देनाल विलेजेश च गय होंगे, you will see that lot of firewood fuel is used, लकडिया, चटिया वेगरा बहुत देख्या है, फ्यूल नू, you know, अग रिएट करन लेजेश भी किचिन वेच्ण वेच्छ भी करन लेजेश भी करन लेजेश भी हानिकारक, बिकास बहुत जादा होदे नाल तु आप स्मॉग जड़ा है, जनरेट हुंदा है, फिजेश भी करेंसे हैं वेच्छ वेच्छ भी करन लेजेश भी किचिन वेच्छ भी जो में है, प्रथीया खिटा can be अहलेज भी जीड़ादा है, so that they use this cylinder rather than using the fire mode ठीके जी ता एस करके इस program करके काफी impact पया है initially देखो एस program which we issued सी people were not readily accepting LPG या एक scheme जडिया लोका तक नहीं पहुंच रही सी but over the years this scheme has done very well हुन तुसी अगर देखो एस scheme दे चाल दिया हुए LPG consumption जडियी सिरफ 62% सी 2016 विच वदके 104% हो गई है 2002 वीच राइड दिया अदिया वाद के 104% हो गई है 2002 वीच राइड दिया वाद के इक सो चार परसंट हो गई है 2002 वीच राइड दिया वाद के 106% हो गई है इवन इंटरनाशनल एजनसी WHO has recognized की यह स्कीम कारके इंडिया विच 37 million women di health te positive impact आया है right so this is a very significant scheme this you can use as an example of India's success story right right हर scheme दे देखो कुछ ना कुछ positive impacts है उन्हों तुसी यूसे यूसे कर सकते हूं like we discussed in Swach, Bharat also and here in Urjwala right यह scheme देखो women empowerment te focus कर दिया है because the LPG cylinder is issued on the name of the adult women right male de naam te nahi हुंदा क्योंकि misuse di possibility हुंदी है right उस तो बाद 35% of the beneficiaries under this scheme are SCST beneficiaries ता मतलब आपा backward classes नो भी help करन दी कोशिश का रहे है ते most of the beneficiaries जड़ी है इस scheme दे अंडर है वो वल्नरेबल states ता जी में आपा कहने है बिमारू states दे विछी है right most biggest beneficiaries are these disadvantaged states and that is what we want ki jade most vulnerable sections है उनना तक एशकी स्कीम दे बने पच्चन and this scheme is able to do that right so this is a very significant scheme आ सारे पोंद्स जड़ी हा लिखके रखो right that is how you can use them in answers that was all about this discussion thank you so much for joining प्तारीब टेक of सबस्केंडें